हर जेई की प्रिपरेशन करने वाले का सपना होता है कि उसे जेई एडवांस क्रैक करके IIT में जाने का मौका मिले, लेकिन यह सपना कितने लोग पूरे कर पाते हैं? Maybe 0.01%, right? IIT colleges इतने ज़्यादा फेवरेट क्यों हैं जेई एस्पिरेंट्स के? ऑब्वियसली क्योंकि वहाँ उनको पता है कि कॉलेज से निकलने के बाद उनको एक अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा, एक अच्छी पैकेज मिलेगी। और ऑब्वियस सी बात है कि अगर एक अच्छा पैकेज मिल जाता है तो आगे की जो लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाती है। भले ही कॉलेज पाने के लिए उन्होंने कितनी भी ज़्यादा मेहनत की हो, वो वर्थ it होता है। बस इसी रीज़न से लोग IIT की प्रिपरेशन करते हैं। लेकिन क्या ये चीज़ आगे भी वैलिड रहेगी? क्या ये मोटिवेशन लोगों के लिए आगे भी काम करेगा? क्योंकि IITs में ये जो प्लेसमेंट के पैकेजेस हैं ये बड़ी तेज़ी से कम होते जा रहे हैं। IIT Delhi से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीटेक करने वाला एक स्टूडेंट काफ़ी खुश था क्योंकि उसको सिंगापुर की एक कंपनी में 14 लाख का पैकेज मिला था, लेकिन सिर्फ पाँच महीनों में कंपनी ने एक मैसेज के साथ उनका ये ऑफर रद्द कर दिया। सेम ऐसा ही IIT guwahati के एक स्टूडेंट के साथ हुआ। उन्हें एक एडटेक फर्म से दिसंबर 2023 में प्री प्लेसमेंट ऑफर मिला, लेकिन सिर्फ जून 2024 में उन्हें इन्फॉर्म किया गया कि कुछ रीजंस की वजह से ज्वाइनिंग डेट बढ़ा दी गई है अप टू 2025। एक थर्ड केस IIT BHU के एक स्टूडेंट का है। उन्हें ई एक्सएल में एनालिटिक्स कंसल्टेंट का वर्क मिला, लेकिन केवल एक ही साल में उन्हें इस जॉब से हटा दिया गया जून 2023 में, और वो लगभग 11 मंथ से अनएम्प्लॉयड हैं। इस थर्ड केस के बिहाफ पर मिस्टर धीरज सिंह ने एक आरटीआई फाइल की और पता चला 38% ऑफ IITians, लगभग 8000 student across 23 campuses are still waiting for job offers. In unplaced students का नंबर दो साल में दो गुना हो चुका है। 2022 में लगभग 3400 स्टूडेंट्स रह गए थे और 2024 तक में लगभग 8000 स्टूडेंट्स। बल्कि ऑनलाइन जॉब पोर्टल जैसे नौकरी डॉट कॉम भी 17% से फॉल दिखा रहा है। जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में 2022 में 2.03 मिलियन से 2023 में 1.68 मिलियंस बस रह गई है। एंट्री लेवल जॉब्स भी 13% तक कम हो गए हैं। बल्कि इनसे बेटर हायरिंग तो online tech firm, groceries companies कर रही हैं, जहां न केवल उनकी हायरिंग दोगुना हुई बल्कि फोर टू फाइव इयर्स के एक्सपीरियंस वालों को भी यहाँ पे 20 लाख प्लस का ऑफर दिया जा रहा है। 22-23 के समय वेस्टर्न मार्केट में गिरावट और रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से tech and non tech companies ने हायरिंग कम तो की, साथ ही बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को नौकरी से भी हटा दिया। फ्रेशर्स को जॉब वैसे भी नहीं मिल रही, लेकिन जो ऑलरेडी जॉब में है उन्हें भी इससे बेटर कोई ऑफर नहीं मिल रहा। जैसे IIT Bombay ग्रेजुएट आदित्य, जो पहले 13.2 लाख के पैकेज पर वर्क कर रहे थे, लेकिन जब उन्होंने विप्रो क्विट किया तो उन्हें दूसरी जॉब नहीं मिल पाई और फिलहाल वो अपने सीनियर के एक स्टार्टअप में 3.6 लाख पर एनम के पैकेज पर काम कर रहे हैं। वेल, इनका रीज़न कहीं ना कहीं इंडिया का वीक इकोनॉमी और बेटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की एब्सेंस है।